देखिए दोस्तों मैं आज ग्यारस के वरत की थाली बना रही हूं देखिए उसके लिए मैं चटनी बना रही हूं चटनी में हरी मिर्ची और दो मोटे टमाटाई इनकी मैं अभी सपेशल चटनी बनाऊंगे अब बजे हैं छह बजे मैंने देखा है अपनी धही को देखो मेरी धही ऐसी जमी है और अच्छी परफेक्ट धही जमी है देखिए आप देख पारे होगे अब रत की थाली के लिए हम बनाएंगे खीरे का रायता खीरे का रायता के लिए यह मैंने धही लिया अब यह थोड़ा सा मैं निकाल लेकी हूं धही को यह मैंने निकाल लिया अब मैंने यह खीरा कसरका था अब यह खीरा मैं धही में धही में खीरा जाएगा मेरा धही के अब इसमें मैं जो मैंने चटनी पिस्सी दी थोड़ी सी हरी चटनी जाएगी और ये काली मिर्च हैं जिनको मैं कूटती हूँ मैं कभी भी पिसी हुई मिर्ची निलाती हूँ, मैं हमेशा हातों से कूटती हूँ, तूकि हातों से कूटी हुई काली मिर्ची अच्छी होती है, अब हम इसमें थोड़ी सी काली मिर्ची डालेंगे, अब इस धही को हम ऐसे रफ़ देगे, ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए, नीपरल के थाले का बोंगया मेरा रायता इसको मैंने रखत दिया है देह कैसे बनाते हैं पोपट सबजी यह गहे थे लेने के लीएक सtsåै देखिए है कैसे बनाते हैए इन तो written पेठा लेने के लिए और किसी ने इनको जूट बोलके दे दिया यह पपिता गर पे आते ही मैंने बोला कि ये तो पोपट उना दिया आपका देखे दोस्तों अब मैंने ये कड़ाई चड़ा दिया सबजी के लिए और मैंने इसमें क्योंकि बर्त की सबजी बन रहे इसलिए हम डालेंगे रिफाइंड सर्शू के तेल नहीं डालते बरत में अब इसमें ह अब तेल गर्वाइब तो इसलिए मैं इसमें डालोंगे अब काली मिर्च ताकि मुझे पता चल जाए कि मेरा तेल गर्वाइब गर्म हो गया है अब मेरा तेल हो गया है गर्म अब मैं इसमें डालूंगी अपने टमाटच अब मैं इसमें डालूंगी एक चमच नमक नमक आप सवादानुस्वाइब डालें जैसा आप खाते हो उसी तरह से बैस अब बरत की सबजी दिल कुल सिंपल तरीके से और हमारी प्रत की सब्जी इस तरह से बन गया है और अब मैं इसको ढखके ढखके दस मिनट के लिए रख दूँए मेरी ये सब्जी बनके तैयार हो गई है मेरी ये सब्जी बन गई है दस मिनट बाद आप इसमें मैं तीन चमच चीनी डालेंगे इसमें और फिर हमारी सब्जी तैयार हो जाएगे और गैस को तेजग रखना है जब हम चीनी डालते हैं तो गैस को तेज कर देखो दोस्तों ये मेरा कुट्टू काटता है अब इतना मेरी टेमाटर हो रहे हैं इतने में क्या करूंगी ये मेरा कुट्टू काटता है तयारी कर लोंगी अधिकलह1 कलो पाईय नाधक आध मेने बचा लिया है पाईय कुट्ट्टु कार्टा है मेरा सिंघाड़े लेख़ और इस तरह से पाईय सिंघाड़े लेख़़क छ अगो hell को मैं करूँंगी निक्स के अब मैं इं दोनों को को नमक इसमें मैं नमक काप सवाद अनुसा डाले मैं इसमें एक चमच नमक भानिंगे नमक अपने सवाद क्या कोडिं सवी दाले जैसा भी आप पसल किरते हैं उसी तरह हैं किसthen अब मैं इसाटे को अच्छे से руб अब मैंने आटा मिलाया इतनी देर में मेरे टमाटर हो गए है अब मेरे टमाटर भूल चुके हैं मेरे टमाटर ने पानी छोड़ दिया अब मैं इसमें डालेंगी यह अपना पपीटा कि अपपीते की सब्जी बहुत हैल्धी होते और वरत में तो बहुत अच्छी होगे अब में इसकी दोस्तों मैंने गैस को कर दिया ओन अब मैंने अपनुगे को रख दिया गैस पœãy और मैंने कुट्टुका और सिंगाडे काट्टा लगा लिया है अब मैं बनाओंगी चोटी-चोटी पतली-पतली रोटियां इसको हम नरम हाथों से बिल्कुल हलकी हाथों से बेलेंगे ज्यादा दवाओ नहीं देंगे और रोटी को बार-बार घूमाते रहेंगे क्योंकि हम अब यह हमारा फुला फुला पराठा तयार हूँ है देखिए दोस्तों नरम नरम हाथों से इसको हम फुला देंगे दोस्तों यह हमारी बरत की हो गई थाली तयार देखिए यह हमारी सबजी है यह हमारा राइता है और यह हमारी चक्नी है और मूली की सलाथ और दो पराठे यह मैंने पर अगर आपको ब्रत किताली पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें सस्क्राइब करें और शेयर करें कोमेंट करें मेरे चैनल को प्लीज प्लीज मेरे चैनल को जरूर से जरूर सस्क्राइब करें